तो नमस्कार दोस्तों, फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा pathlab चैनल, मेरा नाम है मनीष कुमार। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ब्रेस्ट जो है उसमें अगर कोई गांठ है, यानी कि Breast cancer भी हो सकता है, तो उसके लिए आपको कौन सा test कराना है, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आप लोग pathlab चैनल देख रहे हैं। pathlab चैनल पे काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं जो Blood test से रिलेटेड हैं और वो आप जाके देख सकते हैं, आपके काफ़ी काम आ सकती है। तो बात करेंगे कि अगर किसी को जैसे breast में गांठ हो जाती है तो डॉक्टर उनको एडवाइस करता है कि आप कोई test कराइए। कुछ डॉक्टर हैं जिनको पता है पहले ही, वो आपको एडवाइस कर देंगे कि आपको एफ एन ए सी test कराना है। अभी आज सुबह भी एक कमेंट आ रहा था किन्हीं का कि वो जो है उनको बायोप्सी के लिए बोला गया। देखिए बायोप्सी अलग test है, बायोप्सी और एफ एन ए सी दोनों test अलग-अलग हैं, उसके बारे में मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। देखिए बायोप्सी test क्या होता है, जब भी आपके जो शरीर का कोई भी पार्ट निकाल के, यानी कि छोटा सा टिश्यू का पार्ट, जैसे कि आपने, मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, जैसे कि आपने गोल ब्लैडर का ऑपरेशन कराया तो गोल ब्लैडर आपका रिमूव कर दिया, उसका आप बायोप्सी करा सकते हैं। और आपको और कोई जैसे गांठ है उसको रिमूव कर दिया स्किन से, यानी कि आपके शरीर से कोई भी टिश्यू रिमूव हो जाता है, आपके शरीर से कोई भी टिश्यू अलग कर दिया जाता है, उसको बायोप्सी test बोलते हैं, जो कि हिस्टोपैथोलॉजी का test है। और फिर उसमें जाके जो है स्लाइड ब्लॉक बनते हैं और फिर उस पर टेस्टिंग होती है, माइक्रोस्कोपी होती है कि वो जो आपकी गांठ थी या वो टिश्यू था वो जो है उसमें क्या बीमारी थी, क्या बैक्टीरियल इन्फेक्शन था, वो उससे पता चलता है। लेकिन अगर किसी को इंटरनल गांठ है, यानी कि शरीर में कहीं पे भी गांठ है, उभरी हुई गांठ है, गले में भी हो सकती है, बच्चों की गर्दन पे होती है या breast में भी होती है, तो उसके लिए आपको कौन सा test कराना है? उसके लिए जो test होता है वो है, होता है एफ एन ए सी, जो कि एक सुई से होता है, जहाँ भी गांठ होती है वो एक पैथोलॉजिस्ट ही करता है। आपको किसी भी नॉन पैथोलॉजी लैब में नहीं कराना है, जहाँ पे पैथोलॉजिस्ट अवेलेबल हो वहाँ पे ही जाके वो test कराना है। उसमें क्या होता है कि आप जब भी जाएंगे डॉक्टर के पास तो जहाँ पे भी गांठ है वहाँ पे सुई से उसका सैंपल लिया जाएगा, यानी कि उस गांठ में सुई डाली जाएगी। वो ज़्यादा ऐसा पेनफुल नहीं है, नॉर्मल है बिल्कुल। और उससे फिर सैंपल लेके जो भी उसमें जो मटेरियल या कोई भी इन्फेक्शन फ्लूइड है कुछ भी निकलता है, उससे फिर आपका जो है स्लाइड बनेगी और फिर माइक्रोस्कोपी होगी। तो उससे फिर क्लियर होता है कि ये जो गांठ है ये किस चीज़ की है, कोई कैंसर की गांठ है या नॉर्मल वैसे ही जो है कि ये गांठ बनी हुई है, उससे कंफर्म होता है। तो ये जो गांठें होती हैं ये एक्सटर्नल भी होती हैं और इंटरनल भी होती हैं, यानी कि शरीर के बाहर भी दिखती हैं आपको, और कुछ गांठें होती हैं जो पेट में भी होती हैं। उसके लिए भी आपको जो है एफ एन ए सी कराना, लेकिन वो F N A C guided F N A C होता है। गाइडेड एफ एन ए सी क्या होता है कि रेडियोलॉजी और पैथोलॉजी मिलकर जो है वो आपकी जो test.
तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि जो गाइडेड एफएनएसी है वो पैथोलॉजिस्ट रेडियोलॉजी सेंटर पे जाके करता है। उसमें क्या है कि ये जो गांठ है वो इंटरनल होगी, यानी कि आपके पेट के अंदर होगी, तो पैथोलॉजिस्ट को ऐसे महसूस नहीं होता कि गांठ कहाँ पे है, तो वो रेडियोलॉजी की हेल्प लेता है। वो रेडियोलॉजिस्ट जो है अल्ट्रासाउंड से जो है पैथोलॉजिस्ट को बताता है कि ये गांठ इस जगह पे है और उसको दिखाता है। फिर पैथोलॉजिस्ट जो डॉक्टर होता है वो उस पर एक बड़ी निडल के द्वारा उसका सैंपल लेता है, वो उसी जगह पे उस निडल को डालता है और वहाँ से सैंपल कलेक्ट करता है। फिर उसके बाद उसका जो है स्टेनिंग करता है और माइक्रोस्कोपी करके आपको बताता है कि ये जो है किस चीज़ की गांठ है, कैंसर की है या किसी और चीज़ की। तो ये हो गया गाइडेड एफएनएसी, जो कि इंटरनल जो आपको कोई गांठ है शरीर में उसका होता है। जो एक्सटर्नल होती है, जो शरीर में कहीं भी दिख रही है, तो उसका आप जो है नॉर्मल एफएनएसी जाके करा सकते हैं। जैसे हमने वीडियो में बताया कि जो बायोप्सी है वो पेनफुल होता है, उसमें आपको जो है टिश्यू, जो कोई भी सर्जन है आपका वो टिश्यू निकाल के देगा, उसमें स्टिचेस भी आ सकते हैं, आपको एक दो स्टिचेस आ सकते हैं, डिपेंड ऑन जो जो गांठ है वो कितनी बड़ी है। और एफएनएसी में सिर्फ एक हल्का सा पेन होता है निडल से, और वो निडल से ही आपका जो है वो सैंपल लेके टेस्टिंग हो जाती है और पता चल जाता है कि वो गांठ जो है किस चीज़ की है। तो आपको शायद डाउट है जो क्लियर हो गया होगा कि एफएनएसी और बायोप्सी में क्या डिफरेंट है। तो आप वैसे अपने डॉक्टर की सलाह पे ही test कराएं, क्योंकि एफएनएसी आप कराते हैं और आपने अपनी मर्ज़ी से करा लिया तो फिर आप रिपोर्ट जो है वो रीड नहीं कर पाएंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम है। इसलिए आप अपने पहले डॉक्टर से सलाह ले लें और उसके बाद अपना जो है एफएनएसी test करा सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।